सो हेलो दोस्तों, YCA GURU channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हमने ट्रिग्नोमेट्री टॉपिक शुरू किया है जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो, इसी साल के लिए नहीं, तो नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ इसके आ, इन चारों साल के लिए आपको ये टॉपिक एज अ बेसिक काम आ जाएगा। सो, हमने कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज के बारे में इसके पहले वीडियो में देखा है। आज हम अगले क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले जो लोग आज चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियोज़ का आप आनंद ले सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की चर्चा। सो, आपके सामने बोर्ड में मैंने ये क्वेश्चंस लिख के रखे हैं ताकि अपना टाइम बचे। सो, दोस्तों question number three eight point one पहले एक्सरसाइज से question number three, question number one two तो हमने इसके पहले लिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री में दिया क्या है देखिए, और आपको पूछा क्या है। ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज इनकी वैल्यू आपको निकालनी है, मतलब डेफिनेशन यूज करके निका, निकालना है। इसके पहले जो हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़े हैं उसके बारे में फिर एक बार थोड़ा सा रिवाइज कर देता हूँ एक जीरो मिनट में, विद इन जीरो मिनट। ठीक है, देखिए जीरो मिनट हो सकता है, हाँ हो सकता है। जो फटाफट काम करते हैं उनके उनके पास जीरो मिनट भी होता है। देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, ठीक है। साइन थीटा क्या होता है दोस्तों? साइन थीटा होता है अपोजिट साइड अपॉन हाइपो, ठीक है, अपोजिट साइड अपॉन हाइपो, ये हो गया। बाद में कॉस थीटा, कॉस थीटा होता है adjacent side A S upon hypo, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। उसके बाद tan थीटा, tan theta क्या होता है? tan theta होता है opposite side upon adjacent side, isn't it? अब ये तीनों रेशो अगर आपको लर्न हो गए तो बस समझो आगे वाले दूसरे तीन रेशो भी आ, आपको पता हो गए। कैसे क्या? साइन के लिए रेसिप्रोकल होता है, इसका उल्टा कर दो कोसेक बन जाता है, कोसेक थीटा। इसका अगर उल्टा करें तो हाइपो ऊपर अपोजिट साइड नीचे, ठीक है, हाइपो ऊपर और नीचे अपोजिट साइड। उसके बाद इसका अगर रेसिप्रोकल कर दे इसका मतलब हाइपो अपॉन एडजेसेंट साइड, अगर ऐसा कर देंगे तो ये बन जाता है कोस के लिए क्या होता है, सही सोचा आपने, काफी मेहनती बच्चे हैं आप, I am proud of you. तो देखिए टान थीटा, टान थीटा का रेसिप्रोकल क्या होता है, कॉट थीटा। सो इसका उल्टा कर दो, adjacent side upon opposite side. बस ये आपको अगर एक बार लर्न हो गया कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो के लिए किसी कौन सी भी वैल्यू हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो चले एग्जाम्पल की तरफ। तो आपके सामने एग्जाम्पल है, यहाँ पर पचास डिग्री दिया है, यहाँ चालीस डिग्री दिया है, ये नब्बे डिग्री एंगल तो वो तो होना ही चाहिए, राइट एंगल ट्रायंगल में ही ट्रिग्नोमेट्री हम अप्लाई करते हैं, ये पता है। सो देखिए साइन फिफ्टी आपको पूछा है, कॉस फिफ्टी निकालना है, टैन फोर्टी और कॉस फोर्टी है या कोसेक कॉट फोर्टी, एक बार देखने दो मुझे। एग्जाम्पल में दिया कॉस फोर्टी दिया है, ठीक है, तो इनकी वैल्यू हमें निकालनी है। चलिए ट्रायंगल में चलते हैं। साइन फिफ्टी, फिफ्टी डिग्री की तरह दोस्तों, फिफ्टी डिग्री ये है एंगल, ठीक है, this angle is fifty degree. तो sine fifty, sine theta, theta मतलब फिफ्टी है यहाँ पर, साइन थीटा क्या होता है, opposite side upon hypo. So ये डेफिनेशन हम वहां पर इस्तेमाल करेंगे। देखिए साइन फिफ्टी, सो इसे <clears throat> आराम से रब कर दिया मैंने, अब आराम से रेशो लिखेंगे। So question number three, sine fifty. So आगे ऊपर तो ये तो given information in triangle L M N, angle M is ninety degree, angle L is fifty, angle N is forty, है कि नहीं। So angle sine fifty is equal to opposite side, opposite side upon hypo. बीच बीच में फटाकों के आवाज आ रहे होंगे, उसके लिए अब क्या करते हैं, सो लेक्चर तो लेना पड़ेगा, फटाकों का आवाज आए या और कुछ, तो चलिए हम सीखना नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। So opposite side upon hypo. So sine fifty will be fifty degree के लिए, फिफ्टी डिग्री के एंगल के सामने साइड कौन सी है, देखिए ये वाला एंगल है, राइट, इसके सामने कौन सी एंगल है, कौन सी साइड है, एम एन। सो मैंने लिख दिया यहाँ पे M N, M N upon क्या होना चाहिए, हाइपो, हाइपो मतलब एल एन। सो आपको साइन फिफ्टी मिला, साइन फिफ्टी आपको मिला M N upon L N, है कि नहीं? इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। ये हो गया साइन फिफ्टी, ठीक है, ये पहला। अब कॉस फिफ्टी वैसे ही बताइए अभी डेफिनेशन याद है कि नहीं, कॉस फिफ्टी, ठीक है, cos fifty will be equal to adjacent side, A S लिख दिया मतलब adjacent side upon hypo, adjacent side upon hypo. Adjacent side क्या है, ये कॉस फिफ्टी, कॉस फिफ्टी के लिए एडजेसेंट साइड क्या है, L M hypo L N, right. So L M upon L N, ठीक है। तो ये बन गया कॉस फिफ्टी। सो ये हो गया उसका बक्सा, बक्से में इसे पैक कर दिया, बंद कर दिया, ठीक है।
चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नंबर तीन, tan forty, tan forty, forty degree किधर है? इधर। इसका tan ratio लेना है। Tan ratio क्या होता है? Opposite side upon adjacent side, O S upon A S, ठीक है, नहीं पता? हाँ, tan forty O S upon A S, ठीक है। शॉर्ट शॉर्ट वर्ड से, तो इस शॉर्ट लेटर से आपको जल्दी लर्न हो जाएगा वो। Tan theta opposite side upon adjacent side. तो थीटा क्या है? फोर्टी। तो फोर्टी के सामने वाली साइड कौन सी है? फोर्टी के सामने कौन है? L M। तो मैं लिख देता हूं L M upon adjacent. Forty degree के लिए एडजेसेंट कौन सी है? M N। ये तो हाइपो है, एडजेसेंट एम एन है, एम एन, ठीक है। So this becomes tan forty, ठीक है, tan forty. Therefore tan forty is L M upon M N. That's all. It's so simple, very simple. So fourth, अब देखिए cos forty, तो ये हो गया। अब cos forty, cos forty क्या होता है? कोसाइन रेशो, यही लिखना पड़ेगा ना, मतलब यही, मतलब डेफिनेशन ये तो यही होगी cos forty, cos कितना? forty is equal to, यही लिखना पड़ेगा डेफिनेशन, हर बार लिखने का, हर बार जितनी बार आप लिखोगे जल्दी लर्न हो जाएगी। सो cos forty क्या होगा यहां पर? cos forty will be, देखिए फोर्टी डिग्री की एडजेसेंट साइड क्या है? M N, M N upon hypo क्या है? L N, L N. So हो गया काम। It's so simple, very simple. अब बहुत ही चिल्लर काम है, very chiller, very very chiller, है कि नहीं? Interesting, very interesting. सो ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, बड़े आराम से ले लीजिए, ले लीजिए स्क्रीनशॉट और जाते जाते एक मस्त लाइक भी देते जाइए। सो चलते हैं इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या दिया है देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर में आपको निकालना है sine alpha, cos alpha, tan alpha. यहाँ पर अल्फा एंगल दिया है, यहाँ पर थीटा एंगल दिया है, वहां पर राइट एंगल ट्रायंगल कितने दिखाई दे रहे हैं? सही सोचा आपने, वहां पर राइट एंगल ट्रायंगल दो दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं उसका सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर फोर में चलते हैं बड़े आराम से, ठीक है। देखिए साइन अल्फा लेना है मुझे, किस राइट एंगल ट्रायंगल में जाना है वो पहले सोचो। देखिए अल्फा हमें यहां दिखाई दे रहा है, this is alpha here, right. So मुझे इस ट्रायंगल के बारे में सोचना पड़ेगा, कौन सा ट्रायंगल? ये वाला ट्रायंगल है कि नहीं।
So P Q R triangle में जाना पड़ेगा। अल्फा साइन कौन सा भी रेशियो बाद में हम निकाल सकते हैं, साइन हो, कॉस हो, टैन हो, कोसेक, कॉट, कुछ भी हो, हमें निकालना है sine alpha, cos alpha, tan alpha, ठीक है। फोर्थ उसका सॉल्यूशन देखिए आप, in triangle P Q R, angle P Q R is right angle, ठीक है। So angle R is alpha, ठीक है। अब हम रेशियो निकालेंगे। हर बार डेफिनेशन लिखना है, हर बार डेफिनेशन को भी हाफ मार्क होता है, डेफिनेशन लिखना पड़ता है। So sine alpha, sine alpha O S upon hypo, बराबर कि नहीं? हाँ लिख दो, sine alpha is equal to O S क्या है? ओ एस अल्फा का अपोजिट साइड कौन सा है? P Q. अब अपोजिट साइड बोले तो इसके सामने कुछ बच्चे ऐसा सोचेंगे ये पी क्यू है, यहाँ पी एस भी दिखाई दे रहा है, तो हमें क्या सोचना है? हमें सोचना है सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में। तो ये वाला जो फिगर आपके सामने दिखाई दे रहा है ब्लू कलर का, उसके बारे में सोचो। तो आर के अल्फा के सामने कौन है? पी क्यू है, P Q right angle triangle P Q R में, उधर के पार्ट के बारे में आप सोचो मत, पहले अल्फा, अल्फा है इस ट्रायंगल में, इधर वाला। So in triangle P Q R sine alpha O S upon hypo, hypo तो देखिए ओ एस है P Q, O S is P Q upon hypo is P R, so ये बन गया साइन अल्फा, है कि नहीं? Interesting, very interesting. तो दूसरा cos alpha, cos alpha adjacent side upon hypo, adjacent side upon hypo. तो बताइए कॉस अल्फा क्या हो सकता है? Cos alpha adjacent side, alpha की एडजेसेंट साइड है R Q upon hypo is P R, R Q upon P R या फिर Q R upon P R, जैसे आपको सही लगे आप उसी तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। चलते हैं अगले पेज पर। साइन अल्फा निकाला, कॉस अल्फा निकाला, टैन अल्फा। देखिए tan alpha sine by cos भी लिख सकते हैं, या फिर इसका डेफिनेशन यूज करो साइन टैन अल्फा का, opposite side upon adjacent side, है ना। Tan alpha is equal to O S upon A S, ठीक है। Opposite side upon adjacent side, opposite side क्या है देखिए, अल्फा के लिए अपोजिट साइड है P Q, P Q upon adjacent क्या साइड है R Q, so P Q upon R Q will be tan alpha. So that's all, finish. It's so simple, very simple. चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सेकंड नंबर क्वेश्चन अभी हमें निकालना है sine theta, cos theta, tan theta निकालना है। तो थीटा किधर दिखाई दे रहा है आपको?
दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है, या कुछ दिखाई नहीं दे रहा है कुछ भी? अब चलते हैं हम इस ट्रायंगल है, राइट साइड वाले ट्रायंगल में, ये वाला ट्रायंगल, ये इसका कलर बदल गया, ठीक है। हम्म in triangle P Q S, इस ट्रायंगल में हम जाएंगे अभी। यहां पर थीटा दिखाई दे रहा है, बराबर है। सो अब इस इस ट्रायंगल के बारे में सोचो। सो थीटा की अपोजिट साइड ये है, इस थीटा के लिए एडजेसेंट साइड कौन सी है, पी क्यू। इस और ये ट्रायंगल का हाइपो तो पता है आपको नब्बे डिग्री, ये नब्बे डिग्री दिखा रहा है, ये नब्बे मतलब ये भी नब्बे है। इसका सामने वाला जो साइड होता है राइट एंगल ट्रायंगल का लार्जेस्ट साइड हाइपो ही होता है, तो वो होता है नब्बे डिग्री के सामने वाली साइड, हो कि नहीं? ये तो आपको पता होना चाहिए, और वैसे आपको सब पता है। कुछ बच्चे बोलते होंगे हमें सब पता है, सब पता है, तो चलिए कोई बात नहीं, सब पता है। तो देखिए साइन थीटा, साइन थीटा कैसे निकाले अभी? So in triangle P Q S, in triangle P Q S angle Q P S is theta, angle Q P S theta. वो कौन सा एंगल थीटा है वो लिखना पड़ेगा ना वहां पे। सो एंगल पी नहीं बोलेंगे वहां पर, यहाँ पर जैसे हम लिख सकते हैं angle R, because there is only one vertex, एक ही वर्टेक्स दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भी एक ही वर्टेक्स है, लेकिन इस वर्टेक्स के जगह पर दो एंगल तैयार हो गए ना अलग अलग, इसलिए इसे तीन लेटर से मेंशन करना पड़ेगा, और इसे तीन लेटर से लिखे तो भी चलेगा, और एक लेटर से एंगल are mention कर दिया तो भी चलेगा, है कि नहीं? लेकिन यहाँ वैसे नहीं चलेगा, एंगल क्यू पी एस लिखना पड़ेगा। तो लिख दिया हमने, ये थीटा है, इसके लिए हमें रेशो चाहिए sine theta, cos theta, tan theta, ठीक है। चलिए sine theta, sine theta definition लिख दो, अपोजिट साइड अपॉन हाइपो, ठीक है। अपोजिट साइड क्या है, क्यू एस, थीटा का अपोजिट साइड है Q S, Q S upon hypo, hypo क्या है, पी एस, हो गया काम। Cos theta, cos theta adjacent side upon hypo, adjacent side क्या है थीटा के लिए, थीटा के लिए एडजेसेंट साइड पी क्यू है। देखिए इस ट्रायंगल के बारे में सोचो, थीटा का adjacent side this one, hypo this one, तो लिख दो, लिहून टाका, हळूच लिहून टाकायचा, कसं लिहायचं, हळूच लिहायचं, हाँ। So cos theta A S upon hypo, P Q upon P Q upon P S, ठीक है। उसके बाद tan theta, tan theta is equal to O S upon A S, ठीक है। सो थीटा का अपोजिट साइड क्या है, क्यू एस, एडजेसेंट साइड क्या है, P Q, Q S upon P Q, That's all, ये एक्सरसाइज खत्म हो गया। कितना सिंपल था, कितना चिल्लर था, चिल्लर तो था ही हो, है कि नहीं? सो, इसलिए हम उसे आसानी से जल्द ही पूरा कर पाए। ठीक है, देखिए ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट एक बार और आराम से आप बाद में सॉल्यूशन देख सकते हैं। सो, इस बात पर एक आधा लाइक तो बनता है ना यार। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो आज के लिए बस इतना काफ़ी है, मिलते हैं अगले वीडियो में सो अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।